नमस्कार दोस्तों, NK Monitor Channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, बुरा वक्त आने से पहले ईश्वर देता है ये छह संकेत, आज ही जाने और हमेशा रहें सावधान। दोस्तों, हर व्यक्ति के जीवन के दो पहलू होते हैं, जब वो अपने अच्छे और बुरे दौर से गुजर रहा होता है। लेकिन जिस तरह अच्छा समय गुजरता है, वैसे ही बुरा समय भी हमेशा नहीं रहता। लेकिन शायद आपने सुना होगा, जब व्यक्ति के साथ अच्छा या बुरा होता है तो उससे पहले ईश्वर आपको कोई ना कोई संकेत जरूर देते हैं, जिसे इंसान समझ नहीं पाता और उसे लगता है कि ये बुरा समय कैसे आ गया और पता नहीं हमसे क्या गलती हो गई। लेकिन ये सच है, जब इंसान का बुरा समय आता है तो बुरा वक्त आने से पहले ईश्वर ये छह संकेत जरूर देते हैं। समय रहते इन्हें पहचाने और बुरे समय से लड़ने के लिए तैयार रहें, या फिर हो सकता है कि आपका बुरा समय रहे ही ना। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इन्हीं छह संकेतों के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे, जिनसे आप अभी तक अनजान हैं। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला संकेत, दोस्तों, बुरे सपने इंसान को आते ही रहते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन अगर बुरे सपने आपको रोज आते हैं तो इसका संकेत होता है कि आपके घर में कोई क्लेश होने वाला है, या फिर अगर आपका बिजनेस चलता है तो वो मंदा होने वाला हो सकता है। इन दोनों के साथ ही बुरे सपनों के बार-बार आने पर ये परिवार के सदस्यों पर बड़ी मुसीबत डालने की आशंका हो सकती है। इससे बचने के लिए आपको हर रात सोने से पहले हनुमान चालीसा या फिर अपने उस ईश्वर को याद करिए जिन्हें आप मानते हैं। दूसरा संकेत, दोस्तों, अगर आप अपने सपने में किसी को रोता हुआ देख लेते हैं तो ये बहुत ही खराब सपना होता है। इसी तरह अगर आपको कोई ऐसा सपना आता है तो उसे बिल्कुल भी किसी को ना बताएं, वरना आपको इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। इस बात को जितना दबाकर रखेंगे उतना ही अच्छा होता है, नहीं तो बहुत कुछ बुरा हो सकता है। इससे बचने के लिए अपने बुरे सपने किसी को ना बताएं। तीसरा संकेत, दोस्तों, शरीर का कोई भी अंग अगर बाईं तरफ फड़कता है तो उसे बहुत ही खराब माना जाता है। इन अंगों में बायां गाल, बाजू, हाथ या फिर आंख शामिल होते हैं। अगर ये सब फड़कते हैं तो ये किसी आने वाली परेशानी का संकेत होता है और इसके बारे में धर्मशास्त्रों में भी लिखा है। महिलाओं का दायां अंग और पुरुषों का बायां अंग अगर फड़कता है तो समझो कोई बुरी खबर सुनने को मिल सकती है। जब भी ऐसा हो तो भगवान को याद करिए या फिर अपना ध्यान किसी और काम में लगाइए, ये ख्याल आने बंद हो जाएंगे। चौथा संकेत, दोस्तों अगर आप कहीं काले रंग की बिल्ली देख लें या फिर आपके घर में ऐसी काली बिल्ली आ जाए जिसे आपने पहले कभी देखा ना हो और वो घर आकर आपको घूरने लगे तो इसका बुरा प्रभाव होता है। शास्त्रों के अनुसार काली बिल्ली को अशुभ समझा जाता है और अगर वो अनजान बिल्ली आपको घूर कर डराने की कोशिश करे तो समझ जाएं कि आपके ऊपर बुरी मुसीबत पड़ने वाली है। इससे बचने के लिए बिल्ली की आंखों में बिना घूरे उसे तुरंत भगा दें और ईश्वर से अपने परिवार के सुखी रहने की कामना करें। पांचवा संकेत, दोस्तों अगर आपके घर में जिस समय आप झाड़ू लगा रहे हैं उसी दौरान आपको कोई ऐसी अनावश्यक चीज़ दिखाई देती है जिसे आपने पहले कभी नहीं देखा तो समझ जाइए कि कोई ऐसी चीज़ है जो आपकी परेशानी का कारण बन सकती है। उस चीज़ को उठाकर किसी सही जगह पर रख दीजिए और उससे माफ़ी मांग लीजिए या फिर किसी पवित्र जगह पर उसका विसर्जन कर दीजिए। इससे आपके दुख कुछ हद तक कम हो जाएंगे। छठा संकेत, दोस्तों छिपकली से जुड़े बहुत सारे तथ्यों के बारे में शास्त्रों में बताया गया है। छिपकली अच्छे और बुरे दोनों का संकेत होती है। अगर अचानक आप अपने घर में दो छिपकलियों को लड़ते हुए देखें और वो लड़ते लड़ते अचानक गायब हो जाएं तो समझ जाइए ये संकट की बात है। एक तरफ से इसका मतलब ये होता है कि आपका किसी के साथ झगड़ा होने वाला है, इसलिए अगर घर में छिपकलियां लड़ें तो उन्हें अलग कर देना चाहिए। दोस्तों आज का वीडियो बस यहीं तक। हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि भविष्य में आने वाली हमारी सभी वीडियोस को आप आसानी से देख सकें। दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।